हेलो दोस्तों, मेरा नाम धनंजय है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to achieve financial freedom. Financial freedom की डेफिनेशन बड़ी सारी है और ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। कोई फिक्स डेफिनेशन आप नहीं दे सकते हैं। कई लोगों को लगता है कि वो उनके पास कोई कर्जा ना हो, not having any debt is financial freedom for them. कई लोगों को लगता है कि उनके पास बहुत पैसा हो, ये उनकी डेफिनेशन है FINANCIAL FREEDOM. कई लोगों को लगता है जो चीज़ें नॉर्मली वो चाहें और हो जाए वो उनके लिए FINANCIAL FREEDOM है। तो आज हम लोग नौ ऐसे पॉइंट्स को जानेंगे जो आपको आपके FINANCIAL FREEDOM को अचीव करने में, आपके FINANCIAL FREEDOM को बहुत जल्दी अचीव करने में हेल्प करेगी, और वो सारा इस वीडियो में हम लोग आज जानने वाले हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया होगा, और कमेंट करके हमें बताएँ कि आपको और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। FINANCIAL FREEDOM है क्या? FINANCIAL FREEDOM को डेफिनेटली डिफाइन किया जाए कि you know not having any worries to achieve or to purchase our you know requirements, basic needs, थोड़े बहुत यू नो वांट्स, थोड़े बहुत डिजायर, ये सब अगर आप बेझिझक खरीद सकते हैं तो आप FINANCIAL FREEDOM की तरफ बढ़ रहे हैं। एक और उसमें ऐड कर लेते हैं, मन करे तो आप कोई एक काम छोड़ के दूसरे काम पकड़ लीजिए, वो भी FINANCIAL FREEDOM की तरफ इशारा करते हैं। सो FINANCIAL FREEDOM रफली Finance आपके पास इतना आ गया है कि आप अपना मनचाहा काम कर सकते हैं और छोटे-मोटे रिस्क ले सकते हैं। अब इसके नाइन पॉइंट्स क्या-क्या हैं, सारे नाइन पॉइंट्स को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। एक एक करके ध्यान से सुनिएगा। आखिरी के तीन पॉइंट्स तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीन के तीनों पॉइंट मैंने आखिरी में इसलिए पिक कर रहा है जिससे कि आपको ये सारे जो लेस इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि सारे नाइन पॉइंट्स के अगर आप जानोगे तभी आप, आपको काफी हेल्प मिलेगी, अदरवाइज थोड़ा मुश्किल हो सकता है। चलिए, पहला पॉइंट है understanding your personal and present situation. अगर आपको अपनी प्रेजेंट सिचुएशन ही नहीं पता होगी तो आप कभी भी अच्छी FINANCIAL PLANNING को अचीव नहीं कर सकते। अब आपकी प्रेजेंट सिचुएशन में आपके कर्जे कितने हैं, आपकी एक्यूमुलेटेड सेविंग कितनी है, और उस सेविंग का कितना सा पार्ट्स आपको यू नो खर्चा कब करने वाले हैं, क्या वो अगले महीने खत्म हो जाएगा, आपके मंथली एक्सपेंसेस क्या हैं, शॉर्ट टर्म FINANCIAL गोल क्या है, आपका लॉन्ग टर्म FINANCIAL गोल क्या है, उसके हिसाब से आपके पास जो प्लानिंग है वही उसी के हिसाब से या उसमें शॉर्टफॉल आ रहा है। तो ये सारी चीजें, टैक्सेस कितना देते हैं आप, डिविडेंड कितना अर्न करते हैं, आपके पास कौन-कौन से फाइनेंशियल अर्निंग्स हैं, कौन-कौन से आपके पास मोड हैं जिससे आप Finance को, अ, प्लान कर सकते हो, अर्न कर सकते हो, ये अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है। उसके बाद आपके पास ईसॉप्स कितना है, ये सारी चीजें आपको जानना जरूरी है। मतलब पहली बात, अपने आप को आप समझो, पूरी चीजें, एक एक चीजों को आप लिखो कि आपके पास अर्निंग्स क्या-क्या है, उसके बाद तीस दूसरा चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो पेन डाउन योर गोल्स। क्योंकि देखो FINANCIAL FREEDOM लेना है तो एक गोल है ना, और वो गोल कब कब आपके पास कौन कौन से पड़ाव पे आ रहा है। So pen down your goal is very important. Pen down करने के लिए क्या करेंगे हम, या तो पेन पेपर की हेल्प से लिख लें पेज पे, सीट्स पे। दूसरा हो सकता है कि स्प्रेडशीट यूज करें। तीसरा, आजकल बहुत सारे ऐप्स आ रहे हैं, उन ऐप्स का भी यूज कर सकते हो। मैं किसी का रिकमेंडेशन नहीं करूंगा, गूगल पे सर्च कर लीजिए, बहुत सारे आपको ऐप्स मिल जाएंगे जो आपको हेल्प करेंगे FINANCIAL FREEDOM में एक इंग्रेडिएंट बनने के लिए। क्योंकि अगर आपको अपने एक्सपेंडिचर्स, अपने गोल्स पता होंगे कि आपको बिजनेस करना है, एजुकेशन लोन लेना है, फॉरेन घूमना है, या फिर यू नो रिटायर होना है जल्दी, या फिर आपको ऐसे डिविडेंड कमाना है, ऐसे ऐसे Investment करने हैं, तो या फिर आपको रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना है, या आपको कोई पर्टिकुलर बिजनेस स्टार्ट करना है, आइडिया तो बहुत दिन से है लेकिन पैसे की वजह से नहीं स्टार्ट कर पा रहे हो, तो ये फाइनेंशियल गोल आपको लिखना पड़ेगा। एंड जब आप लिखेंगे तो नेचुरली आपको अपनी स्पेंडिंग ट्रैक कर पाएंगे, आप अनवांटेड खर्चे उसमें से रिमूव कर पाएंगे, आप इम्पल्सिव बाइंग की तरफ कम जाएंगे जो सबसे ज़्यादा ड्रेन आउट कर देता है आपके पैसे को। तो लिखना is the second point for me. Third point, tracking your spending. ये मैंने सेकंड में और थर्ड को अलग कर दिया है, I could make it one point also. Tracking का मतलब वही जो अभी थोड़ा सा बोला मैंने कि आप ट्रैक तब कर पाएंगे ना जब आप लिखे होंगे। आप ट्रैक तब कर पाएंगे जब आप ध्यान देते होंगे अपने स्पेंडिंग्स को। ट्रैक तब कर पाएंगे जब आपकी सारी चीज़ें, अ, एक रूटीन में चलती हैं। ट्रैक तब कर पाएंगे जो रिसोर्सेज लीकेज हैं पैसे के, वो पता हो कहाँ पे हो रहा है। कई कई बार हम लोग, आ, कुछ ऐसी छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं जिसका यू नो हमें Long-term में बहुत सज़ा मिलती है। हमने कोई ऐसा ऑफिस डिजाइन करा दिया जहाँ पे वेंटिलेशन नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। अब पता चला जो पहले बिजली का बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल आती थी टेन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड हो गई, मतलब फाइव थाउजेंड बढ़ गई। तो आपने साल भर के साठ हज़ार रुपये नुकसान कर लिए। आपको लेना था थ्री बी एच के का एक होम रेंट पे, आपने फोर बी एच के ले लिया, उसकी वजह से आपने एट थाउजेंड, टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा दे दिए। आपने बारह महीने में अगर काउंट किया तो कितना ज़्यादा लॉस कर लिया। आपको लेनी थी छोटी गाड़ी, लेकिन कोई ना कोई आ जाए, कोई रिश्तेदार आ जाए तो क्या करें, उसकी वजह से आपने एक लाख दो लाख रुपए ज़्यादा खर्च कर दिया, जबकि साल भर में रिश्तेदार एक बार आ रहे हैं। तो ये जो ट्रैक है अपने एक्सपेंस स्पेंडिंग का, that is very very important and you must know it. Tracking रहेगा तभी तो आप सुधार पाओगे। उसके बाद जो मेरा फोर्थ पॉइंट है, पे योर सेल्फ फर्स्ट।
ये जो ट्रैक ट्रिक बता रहा हूँ ये बड़ा यूनिक हो सकता है अगर आप सोचिए इसको। जितने भी आपके खर्चे आ रहे हैं, जितने भी आपके एक्सपेंड एक्सपेंडिचर्स हैं मंथली, वो आपको पता होंगे क्योंकि ये सारे प्रोसेस आपने कर लिए हैं। इनकम आपको क्लियरली पता है। अब जो भी चीज़ आता है पहले अपने आप को पे करिए। मतलब एक ऐसा बैंक अकाउंट बना दीजिए, एक ऐसा सेविंग अकाउंट बना दीजिए, एक ऐसा mutualfund अकाउंट बना दीजिए जहां पे पहला पेमेंट वहां जाए। पहला पेमेंट वहां जाएगा, जो रिमेनिंग बचेगा उससे आप खर्चा चलाओगे। बड़े सारे वीडियोस में बना बता रखा हूं मैं, बहुत बड़े बड़े लोगों ने बोल रखा है कि सेव स्पेंडिंग से बचना, बचा हुआ अमाउंट सेव मत करिए, सेव करने के बाद जो बचा हुआ अमाउंट है उसे स्पेंड करिए। तो पे योरसेल्फ फर्स्ट उसी प्रोसेस का एक हिस्सा है जिसमें आप अपने आप को पहले पैसे दे रहे हैं, उसके बाद बाकी अपने खर्चे, you know tax, monthly expenditures, rent, petrol, बिजली का बिल, आप देखेंगे इससे कहीं कहीं आपको कट भी करना पड़ेगा अपने खर्चे। जो अच्छी बात है, आप चाह ही रहे हैं खर्चे कम हो क्योंकि आपने कुछ चंक उसका, कुछ पार्ट उसका सेव कर दिया है। फिफ्थ पॉइंट है खर्चा कम करना, स्पेंडिंग लेस। स्पेंडिंग लेस क्या है यार, मैं छोटे शॉर्ट्स में भी और बड़े वीडियो में बता दिया हूं, penny saved is penny is earned, penny save is penny is earn. इसका मतलब हुआ एक रुपया आपने बचाया मतलब एक रुपया कमाया। मैंने कई बार बोला है कि जो आप कमाते हो उसमें आप टैक्स देते हो, अगर आप टैक्स के दायरे में हो तो, लेकिन जो आप बचाते हो उस पर टैक्स नहीं देते हो। यानी अगर आप थर्टी परसेंट के ब्रैकेट में तो थर्टी परसेंट आपने बचा लिया, और उसके बाद एक रुपया जो आपने बचाया अगर उसको इन्वेस्ट कर रखा है तो उसमें भी पाँच से लेके पंद्रह बीस परसेंट तक का रिटर्न भी कमाओगे। यानी तीस परसेंट आपने टैक्स बचाया, दस परसेंट उस पर रिटर्न कमाया, तो मोर रफली रफली चालीस पैंतालीस परसेंट पैंतीस परसेंट के आसपास आपने और बनाया। सो इन्वेस्टिंग यानी उससे पहले saving is very important. Save करना आपको इस तरह से हेल्प करता है। उसके बाद आ, पैसा खर्च कम करने के लिए क्या क्या आप कर सकते हो। आप अननेसेसरी जो लीकेजेस हैं in terms of interest, in terms of penalty, वो सारी चीज़ें आप बचा सकते हो। जैसे स्कूल की फीस बच्चों की ऑटो डेबिट पे लगा दी तो अपने आप पैसा कट जाएगा। उसके बाद आपने क्रेडिट कार्ड का बिल ऑटो पेमेंट मोड पे लगा दिया, अपने आप कट जाएगा। जहां भी बाउंसिंग हो पचास रुपया, सौ रुपया, दो सौ रुपया, वो वाली चीज़ें पहले डिसाइड करके उसको आप ऑटो में लगा दो, सो that आपका एक भी रुपये हार्ड एंड मनी का वेस्ट ना हो। उसके बाद हम आ जाते हैं six point paying your debt.
पेइंग ऑफ डेट का मतलब होता है कि आप अपने कर्जे को पे करिए जल्दी से जल्दी। इस पे मैंने एक वीडियो बनाया है, दो मेथड्स होते हैं, एक होता है स्नोबॉल इफेक्ट और एक होता है एवलांच। स्नोबॉल इफेक्ट छोटे छोटे गोल्स पहले अचीव करें। स्नोबॉल मतलब एक बॉल लुढ़क के जा रही है और बड़ी बनती हुई जा रही है। तो छोटे डेट जो सबसे पहले जो आप बहुत जल्दी आसानी से पे कर सकते हैं उसको पहले पे करिए। आप उसको पहले पे करेंगे तो क्या होगा कि एक पार्ट आपका ख़त्म हो जाएगा, एक प्रेशर कम हो जाएगा। अब लगेगा पाँच लोन है, मान लो दो उसमें बहुत छोटे हैं, तो दो ख़त्म करने के बाद आपको लगेगा यार अब तीन ही बचे हैं, क्योंकि बड़ा नहीं ख़त्म होता इतनी जल्दी, उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए। छोटा आप आसानी से थोड़ी प्लानिंग के साथ ख़त्म कर सकते हो। तो पे योर डेट फर्स्ट, उसमें छोटा स्नोबॉल इफेक्ट लगा दो। एवलांच होता है कि बड़े को पहले धीरे धीरे ब्रेक करें और फिर वो अपने आप चेन बनाए, क्योंकि उसके बाद आपके पास लिबर्टी ज़्यादा होती है, उसके बाद आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है चीज़ों को ख़त्म करने का। उसके बाद हम लोग सातवां पॉइंट डिस्कस करते हैं। Seventh point is very important for yourself. मैंने बोला था आपको सात आठ नौ मेरे बड़े करीब है और मैं पर्सनली इस पे काम करता हूँ। सेवेंथ पॉइंट है always keep your career moving, always keep your business moving, always keep yourself moving. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि अपने लाइफ में, अपने करियर में आप इन्वेस्ट करिए, उसमें थोड़ा थोड़ा you know कुछ बीच बीच में ऐड ऑन करिए, मे बी नॉलेज से, मे बी अगर बिजनेस कर रहे हैं तो वैरायटी से, मे बी अगर आप you know सोच रहे हैं कि कुछ और पढ़ना है आपको, हायर एजुकेशन करना, आजकल बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस, टॉप के कॉलेजेस बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज ऑफर कर रहे हैं, जिससे आपको लगता है कि आपके डिग्री में ऐड ऑन होगा और आपके वर्क प्लेस पे आपकी जो रेपुटेशन है, आपकी जो ग्रोथ है, आपकी जो you know प्रमोशंस है उससे ज़्यादा हो सकते हैं, तो आप उसको करो। ये हमेशा फैला होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आपका इनकम फिक्स हो जाता है और खर्चे बढ़ते रहते हैं। अगर आपका इनकम फिक्स हो गया, खर्चे बढ़ते रहते हैं, तो आपके लिए सिचुएशन सही नहीं है। लेकिन अगर आपका खर्चा लगभग लगभग फिक्स है और इनकम बढ़ता रहा, इनकम एक तरफ बढ़ता रहा, तो आपको लाइफ में बहुत जल्दी FINANCIAL FREEDOM मिलेगी। तो यही करना होता है कि अपने इनकम को हमें बढ़ाना होता है और इनकम बढ़ाने के लिए आपको अपने ऊपर इन्वेस्ट तो करना ही पड़ेगा। उसके बाद आ जाते हैं आठवां पॉइंट। आठवां पॉइंट है, ये यार हर कोई चाहता है, create some additional sources of income. Ideally ऐसा कई रिसर्च में बोला गया कि आपके पास पाँच सोर्सेज ऑफ इनकम होने चाहिए। पाँच सोर्सेज ऑफ इनकम यानी सैलरी के सिवा भी चार सोर्सेज ऑफ इनकम। आपकी सैलरी आ रही, चार और सोर्सेज ऑफ इनकम होने चाहिए। मे बी रेंटल इनकम हो, मे बी आपने कहीं पे कुछ इन्वेस्ट कर रखा है, आपको डिविडेंड मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है, Share में आपने डाल रखे हो पैसे। तो ये फाइव सोर्सेज ऑफ इनकम कहाँ से आप जनरेट कर सकते हैं, इस पे आप काम करिए। कई चीज़ें होती हैं, एक्टिव वर्किंग, एक्टिव इनकम, कई होता है पैसिव इनकम। एक्टिव इनकम का मतलब होता है where you spend time in reciprocation of money, मतलब अपने टाइम को पैसे के साथ ट्रेड कर रहे हो आप, you are trading your time with money, ये एक्टिव इनकम होता है। पैसिव इनकम का मतलब हो गया कि basically you have invested some time and money initially once and now you are taking return out of it. तो पैसिव इनकम ही हो सकते हैं, बिकॉज सारे एक्टिव इनकम तो नहीं हो सकते क्योंकि एक समय में एक ही बार रह सकते हैं। हाँ, कभी-कभी आप थोड़ा बहुत वीकली टाइम स्पेंड करके कुछ प्रोजेक्ट पे काम करके वहाँ से कमा सकते हो, बट येस आपको अपने सोर्सेज ऑफ इनकम को एक से ज़्यादा करना पड़ेगा। उसके बाद होता है नाइन्थ पॉइंट जो मैं आपको बताऊँ, वो है जो मैंने बोला था ना, Investment. Investment पे तो मैं कम से कम दस वीडियो बना सकता हूँ। Investment सबसे ज़्यादा गलती करने वाला एरिया है जहाँ पे मैक्सिमम लोग गलती करते हैं। Investment वो अपने घर को मान लेते हैं, Investment ऐसी चीज़ों को मान लेते हैं जो ज़रूरत पे उनके काम ही नहीं आती है। Investment ऐसी चीज़ों को मान लेते हैं जहाँ पे इन्फ्लेशन उनके ग्रोथ को बीट कर सकता है। आपको इन्फ्लेशन को बीट करने वाला अपना Investment चाहिए। कई बार आप इन्फ्लेशन मेजर करते हो फाइव परसेंट सिक्स परसेंट, बट आपको इन्वेस्ट करना अपने बच्चे की एजुकेशन जहाँ पे इन्फ्लेशन दस परसेंट से ज़्यादा है। आप बड़े-बड़े कॉलेजेस की फ़ीस देख लीजिए, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस जहाँ पे आप अपने बच्चे को ड्रीम करते हैं वहाँ की फ़ीस देख लीजिए, वो नेशनल इन्फ्लेशन के रेट से नहीं बढ़ रहा है, वो बढ़ रहा है उससे डबल लगभग लगभग। आपने एक जगह ऐसी पैसे डाल दिए जहाँ पे आप बैंक को दे रहे हो ट्वेल्व परसेंट और आपको लग रहा है कि आपका Investment है और आप रिटर्न कमा रहे हो सेवन एट परसेंट, उसके बाद भी आप जब चाहो उसको बेच नहीं सकते। तो ऐसे Investment नहीं, बेसिकली इन्वेस्ट करना होगा। पहली बात, जितनी जल्दी हो उतना संभव हो। आप पूरा पैसा एक साथ नहीं कर सकते, थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्ट करिए। Investment को दो तीन मोड में डालिए, Investment को रिसर्च करके डालिए, लिक्विडिटी रखिए जिसे आप इमरजेंसी फंड कह सकते हैं। लिक्विडिटी रखेंगे तो आपको हेल्प कर सकता है बुरे वक्त में, या आपको बहुत ज़रूरत पड़े तो वहाँ आप हेल्प ले सकते हैं। दूसरी बात, जो रियल एस्टेट Investment है वो बहुत सोच समझ के करिए, बहुत ही खरा मतलब बढ़िया सौदा उठाइए, सो दैट you know जब भी आप बेचना चाहें बिक जाए, अदरवाइज कई बार वो डंप हो जाता है कई कई सालों तक और आपको बायर नहीं मिलते। आपको जब पैसे की नीड होती है, जब आपके पास कोई प्रोजेक्ट आता है, कोई अपना आइडिया आता है और आप पैसे चाहिए आपको, अब नहीं मिलता वो। सो, ऐसे केसेस में आपको यही सोचना होगा कि अपने Investment को आप कैसी ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करें जहां पे एक आपको डिजायर्ड आउटपुट मिलता रहे। So it was all for my this video. Thank you very much. I hope इससे कुछ ना कुछ आपको मिला होगा। Thank you very much. Bye bye, take care.